तो टोटल इसमें वैकेंसी जो है वो 92 है, जिसमें आपको यहाँ पे डिसिप्लिन्स दे रखे हैं और आपका जो सीटीसी है वो 16 लाख पर एनम यहाँ पे बन जाने वाला है। लास्ट डेट यहाँ पे अप्लाई करने की है 31 दिसंबर 2023। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है रईस और वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में जिस जॉब अपडेट के बारे में हम बात करने वाले हैं, जो अनाउंस की है SAIL ने, तो अगर आपने बी बीटेक किया है और आप S C, S T, OBC category से बिलोंग करते हो तो आपके लिए बहुत अच्छी यहाँ पे अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। तो SAIL जो है वो steel authority of India limited एक जो है एक कंपनी है जो स्टील मैन्युफैक्चर करती है ऑल ओवर इंडिया में। ओके, तो इस वीडियो में हम जानेंगे SAIL के बारे में कि SAIL की और क्या-क्या कुछ चीज़ें जानेंगे इसके बारे में, फिर देखेंगे कि कितनी यहाँ पे पोस्ट अवेलेबल है, उसमें कितनी वैकेंसीज है। ओके, आगे देखेंगे यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कितना होना चाहिए और एज लिमिट यहाँ पे क्या रखी गई है। बाद में देखेंगे कैसे इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, एग्जाम सेंटर्स, एग्जाम पैटर्न के बारे में बात करेंगे और एग्जाम सिलेबस क्या रहेगा। लास्ट में देखेंगे कैसे अप्लाई करना है और इंपॉर्टेंट डेट्स भी इसमें देखेंगे। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे इस वीडियो में हमारे साथ स्टार्ट टू एंड, ताकि आपको यहाँ पे सब चीज़ क्लियर हो जाए। ओके, मैं भी यहाँ पे ट्राई करूंगा कि आपको यहाँ पे सब चीज़ क्लियर करा दूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो SAIL जो है steel authority of India limited एक महारत्ना कंपनी है जो कि steel maker of the nation है, major major steel maker of the nation with turnover, जिसका लास्ट ईयर का टर्नओवर 1 लाख करोड़ से भी ज्यादा था। ओके, तो यहाँ पे ये इनवाइट कर रहे हैं किस पोस्ट के लिए, तो Management Trainees के लिए इन Technical फील्ड। ओके, तो यहाँ पे जो डिसिप्लिन्स रहने वाले हैं वो सभी इंजीनियर्स के लिए हैं जो कि है ई वन ग्रेड के लिए। ओके, तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे आगे कि किस किस फील्ड से जो है, किस किस मतलब किस एरिया में अगर इंजीनियरिंग किया है तो वो एलिजिबल है। तो यहाँ पे इसकी स्टार्ट डेट जो है वो है यहाँ पे 11 दिसंबर 2023। इसकी लास्ट डेट यहाँ पे अप्लाई करने की है 31 दिसंबर 2023। तो यहाँ पे आप अगर Interested हो तो अप्लाई कर देना टाइम जाने से पहले, जो 31 दिसंबर है उससे पहले। पोस्ट की यहाँ पे बात करेंगे तो यहाँ पे जो पोस्ट है Management Trainee इन Technical के लिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो टोटल इसमें वैकेंसी जो है वो 92 है, जिसमें आपको यहाँ पे डिसिप्लिन्स दे रखे हैं और टोटल पोस्ट यहाँ पे दे रखी है किस डिसिप्लिन्स में कितनी यहाँ पे पोस्ट यानी वैकेंसी है, और इसको डिस्ट्रीब्यूट किया है S C, S T, O B C जो जिन कैटेगरीज के लिए यहाँ पे वैकेंसी रखी गई। ओके, तो तीन कैटेगरीज के लिए मैंने आपको बताया था कि जो S C, S T, O B C के से बिलोंग करते हैं उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो तीन यहाँ पे S C, S T, O B C के लिए जो है वैकेंसी रखी गई है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि क्या क्या है। तो केमिकल इंजीनियरिंग है, सिविल है, electrical, instrumentation, mechanical, metallurgy, mining. तो इन सब में अगर इसमें से किसी में भी आपने ग्रेजुएशन किया है, ओके, इंजीनियरिंग की है, तो यहाँ पे पोस्ट भी रखी है कि 3 है, 3, 26, 7 और इसको यहाँ पे कास्ट वाइज डिस्ट्रीब्यूट भी किया गया है। तो टोटल यहाँ पे 92 वैकेंसीज निकल के आई।
तो दोस्तों अगर इसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर कोई और आप एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमने अभी लॉन्च किया है हमारा एक्सक्लूसिव प्रिपरेशन पैक, जिसमें आपको Aptitude और Reasoning के लेक्चर्स और इसमें हमारा बेस्ट सेलिंग मटेरियल जो ऑल इन वन है वो इसमें मिल जाएगा। 300 प्लस MOCK TEST आपको इसमें मिल जाएंगे जो आपको रियल एक्सपीरियंस कराएंगे एग्जाम्स के। तो लिंक इसकी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, एक बार ज़रूर से चेकआउट कर लेना। बहुत ही अच्छा अरेंजमेंट है, बहुत ही अच्छे इसके रिव्यूज हमें मिल रहे हैं। आगे बात करेंगे कि एज लिमिट और अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो आपको खाली ग्रेजुएशन चाहिए इंजीनियरिंग फील्ड में, okay, BE BTech. Upper age limit के बारे में बात करेंगे जो कि काउंट की जाएगी कहां से कहां तक, तो 31 दिसंबर 2023 तक यहां पे काउंट करनी होगी जो भी आपकी एज लिमिट है। Closing date of online application, जो कि क्लोजिंग डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन की, तो यहाँ पे एस सी एस टी के लिए 33 ईयर्स है और इसमें बोला गया है कि आफ्टर एज रिलैक्सेशन ये आपको दे रखा है, okay, for candidates belonging to S C S T OBC and PWBD after age relaxation. तो ये आफ्टर एज रिलैक्सेशन के बाद है। तो एस सी एस टी यहाँ पे आप 18 से 33 इयर्स के हो तो यहाँ पे आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। ओबीसी के लिए 31 इयर्स है, पीडब्ल्यूबीडी के लिए 10 इयर्स ओवर, जितनी भी एज लिमिट होगी उससे 10 इयर्स ओवर। और अगर आप इनमें से किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो उसमें भी और ज़्यादा आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। तो यानी 10 इयर्स पीडब्ल्यूबीडी का तो मिल ही जाएगा, अगर आप एस सी एस टी से हो तो उतना और मिल जाएगा, या फिर आप ओबीसी से हो तो उसका भी जो एज रिलैक्सेशन है वो आप में ऐड हो जाएगा। Departmental candidates upper age limit, जो डिपार्टमेंट में ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं और जो अपना जो पोस्ट जो है वो चेंज करना चाहते हैं तो उनके लिए 45 ईयर्स है। तो वो 45 की जो ईयर्स है वहां पे एज लिमिट ये उनकी दे रखी है कि 45 ईयर्स के अंडर में वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, वो एलिजिबल है। तो ये रिजर्वेशन के लिए यहाँ पे बात की है कि 40% जो भी रिलैक्सेशन आपका पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी वालों को है तो उनकी 40% डिसेबिलिटी होनी चाहिए, तभी जो है वो एलिजिबल है, अदरवाइज वो एलिजिबल नहीं है। बात करेंगे मिनिमम क्वालिफिकेशन, तो ये मैंने आपको बता दिया है, degree in engineering with 65% marks, okay. तो यहाँ पे आपको 65% चाहिए इसमें एलिजिबल होने के लिए, ओके। अगर आपके 65% है इंजीनियरिंग में तो आप इसमें एलिजिबल हो। तो जितने भी डिसिप्लिन्स थे वो मैंने आपको बता दिए। अब इस स्लाइड में हम बात करेंगे कि सब डिसिपल्स क्या है। तो आपने इंजीनियरिंग की है लेकिन उसमें भी अंडर अंडर बहुत सारे सब डिसिपल्स होते हैं, सब डिसिप्लिन्स होती है, तो ये उसके बहुत सारे ब्रांचेस हैं अंदर। तो इसमें से आपने किसी में भी अप्लाई किया है, किसी में भी आपने ग्रेजुएशन की है, किसी में भी पोस्ट ग्रेजुएशन की है इस फील्ड में, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। तो ये आप आराम से पढ़ लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और आप आराम से बैठ के पढ़ लेना, ओके।
बात करेंगे यहाँ पे ट्रेनिंग, प्रोबेशन और यहाँ पे सैलरी की। तो यहाँ पे आपका जब सिलेक्शन हो जाता है तो वन ईयर का आपकी ट्रेनिंग रहेगी। ट्रेनिंग में आपको यहाँ पे बेसिक पे मिलेगा fifty thousand per month in the pay scale of fifty thousand से लेके वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। तो यहाँ पे जो पे स्केल है वो बहुत ही काफ़ी अच्छा खासा आपको दे रखा है, जिसमें आपको बेसिक पे फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगा। इसके अलावा आपको बहुत सारे और भी बेनिफिट्स मिलेंगे, जैसे कि besides basic pay the management trainee will also be paid dearness allowance आपको मिल जाएगा, पीएफ मिलेगा, ग्रेचुइटी मिलेगी और भी अदर अलाउंसेज है जो कंपनी के जो रूल्स में आते होंगे वो भी आपको मिलेंगे। इसी के साथ साथ आपको कंपनी जो है वो बेनिफिट्स प्रोवाइड करेगी, जैसे कि लीव इनकैशमेंट है, housing, HRA, free medical facility आपके और आपकी फैमिली के लिए। सीटीसी आपका इसके बाद बन जाएगा सिक्सटीन लाख पर एनम। ओके, तो यानी बहुत ही अच्छा ये पैकेज बन जाने वाला है। आपको इन हैंड फिफ्टी थाउजेंड प्लस आपको बहुत सारे बेनिफिट्स और आपका जो सीटीसी है वो सिक्सटीन लाख पर एनम यहाँ पे बन जाने वाला है। ओके, तो जो आपका ई वन ग्रेड की आपकी जो पे स्केल है वो बन जाएगा, जो पोस्ट है वो बन जाएगी यहाँ पे। Being direct recruitment on initial basic pay, the company will not bear any liability on account of salary, leave और ये pension contribution contribution etcetera of previous employment if any. आगे बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस कैसा है, तो इसमें एग्जाम में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, फिर उसके बाद यहाँ पे ग्रुप डिस्कशन और पर्सनल इंटरव्यू। तो यहाँ पे देखा जाए तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन में computer based test to be held tentatively in, तो ये जनवरी 2024 में होगा। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे सेंटर्स देखने को मिल जाएंगे, एग्जाम सेंटर्स आपको यहाँ पे करीबन इलाहाबाद है, बेंगलुरु, वडोदरा, भिलाई नगर, भोपाल, भुवनेश्वर, जमशेदपुर, चंडीगढ़ के साथ साथ बहुत सारे आप इधर देख सकते हो अपने एग्जाम सेंटर्स। तो एग्जाम सेंटर्स के रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो आपको एडमिट कार्ड में प्रोवाइड की जाएगी। The online examination will be of 200 marks, जो आपका सीबीटी जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहने वाला है वो 200 मार्क्स का होगा, जिसके दो पार्ट्स होंगे, 100 100 मार्क्स के दो पार्ट्स होंगे, जिसमें 100 मार्क का जो फर्स्ट होगा वो डोमेन नॉलेज टेस्ट होगा, यानी आपने जिस फील्ड में ग्रेजुएशन किया है उसी के रिगार्डिंग क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो वो 40 मिनट्स उसकी ड्यूरेशन रहेगी। और बाकी का जो सेकंड पार्ट है वो भी 100 मार्क्स का रहेगा, वो Aptitude Aptitude टेस्ट होगा, जिसमें आपके ये फोर सेगमेंट्स रहेंगे 25 25 मार्क्स के, quantitative aptitude, English language, reasoning and general awareness, 20 25 25 25 marks के ये चारों सब्जेक्ट्स रहेंगे। चारों मिला के आपके 100 हो जाएंगे और 100 आपका डोमेन नॉलेज टेस्ट रहेगा। तो टोटल यहाँ पे 200 मार्क्स का आपका जो एग्जाम है वो रहने वाला है। इसके अलावा to be eligible for GD and interview candidate will be have to qualify in each of the part. तो आपको ये दोनों पार्ट्स जो है वो क्वालिफाई करने होंगे आपको अगर ग्रुप डिस्कशन और पर्सनल इंटरव्यू के लिए एलिजिबल होना है तो। तो इसमें जब आप क्वालिफाई हो जाओगे तो आपको यहाँ पे ग्रुप डिस्कशन और इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। ओके, अब आपको क्वालिफाई करने के लिए चाहिए कितना, तो यहाँ पे minimum 40 percentile score, minimum 40 percentile score चाहिए किसमें, जो आपका सीबीटी है उसमें आपका एलिजिबल होने के लिए GD and PI, personal interview और group discussion. Group discussion and interview के बारे में यहाँ पे आ, कुछ इंफॉर्मेशन दी है, कुछ इंस्ट्रक्शन दिए। From among those who qualify in the, जो एग्जाम में क्वालिफाई कर जाते हैं तो शॉर्ट लिस्टेड होंगे, उसके ही बेसिस पे यहाँ पे बुलाया जाएगा one is to three candidates को, यानी जितनी वैकेंसी है यहाँ पे 92 है तो इंटू थ्री उसमें मल्टीप्लाई थ्री करके उतने कैंडिडेट्स को वहाँ पे कॉल करके बुलाया जाएगा, फिर उसमें से 92 को वहाँ पे अपॉइंट किया जाएगा इन ऑर्डर ऑफ मेरिट। तो यहाँ पे कॉल लेटर उनको अपलोडेड होगा वेबसाइट पे और आपको ऑनलाइन थ्रू और आपका जो मोबाइल रजिस्ट्रेशन नंबर है उसके थ्रू आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा, नोटिफाई कर दिया जाएगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, जीडी और इंटरव्यू का यहाँ पे वेटेज दे रखा है, तो 75% जो है वो है ऑनलाइन टेस्ट का, 10% यहाँ पे ग्रुप डिस्कशन और 15% इंटरव्यू का। ओके, तो इस ऑर्डर में ये वेटेज पूरा सेट किया गया है। Online examination, GD and interview, the selection of the candidate will be made in the order of merit. तो मेरिट के ऑर्डर में जो है सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे केसेस बन जाते हैं कि दो या दो से ज़्यादा कैंडिडेट के जो है वो मार्क्स सेम होते हैं, तो उन केसेस में बहुत सारे क्या करते हैं, बहुत सारी कंपनीज क्या करती है कि उनकी एज के हिसाब से उनको जो सीनियर होंगे उनका सिलेक्शन पहले हो जाएगा, मेरिट लिस्ट में उसका जो ऑर्डर है वो पहले आ जाएगा। तो इसमें भी कुछ ऐसा है कि इसमें जो जो आपके क्वालिफिकेशन के जो मार्क्स होंगे वो देखे वो देखे जाएंगे, जिसके मार्क्स ज़्यादा होंगे क्वालिफिकेशन में उसका मेरिट लिस्ट में ऑर्डर जो है वो पहले आएगा। ओके, तो यहाँ पे दो या दो से ज़्यादा कैंडिडेट में अगर टाई होता है तो ये वाला क्राइटेरिया इन्होंने फॉलो किया है कि क्वालिफिकेशन में जिसके ज़्यादा मार्क्स होंगे उसका यहाँ पे मेरिट लिस्ट में ऑर्डर पहले आएगा। लास्ट में हम देखेंगे प्लेसमेंट। तो यहाँ पे अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो इंडिया के किसी भी सिटी में, किसी भी डिवीजन में, माइंस एंड कॉलियरीज डिवीजन में इंडिया के या कंपनी के, वहां पे आपका पोस्टिंग हो जाएगी। Okay, The candidates will not be allowed to seek apply for transfer to any other plant unit mine location of the company for, अगर आपने यहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है तो चार साल तक आपको यहाँ पे ट्रांसफर के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। चार साल तक आपको वहीं रहना पड़ेगा जहाँ पे कंपनी आपको रखना चाहती है। ओके, फॉर डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स, जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स हैं जो ऑलरेडी उसी में कर रहे हैं, परस्यू कर रहे हैं, तो उनके लिए क्या है, ये रेस्ट्रिक्शन, ये रेस्ट्रिक्शन इनिशियल टू इयर्स के लिए। तो उन्होंने अपनी पोस्ट यहाँ पे चेंज की और इसमें सिलेक्शन हो गया इस पोस्ट पे, तो उनके लिए यहाँ पे टू इयर्स है कि टू इयर्स तक वहाँ पे रहना पड़ेगा, उसके बाद वो अप्लाई कर सकते हैं ट्रांसफर के लिए। तो अप्लाई कैसे करना है ये देख लेते हैं। Eligible and interested candidates would be required to apply online. तो यहाँ पे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, कोई और दूसरा यहाँ पे तरीका नहीं है अप्लाई करने का।
Before applying the candidate should ensure that they fulfil all the eligibility norms. तो आपको अप्लाई करने से पहले सारे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो मैच कर लेने हैं कि आपके जो क्राइटेरियाज हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज, वो कंपनी से मैच हो रहे हैं या नहीं। अदरवाइज आपकी क्या होगी कि जो रिक्वेस्ट है, जो आपने अप्लाई किया होगा, एप्लीकेशन जो है वो आपकी रिजेक्ट हो जाएगी। After applying online a candidate is required to download the system generated registration slip. Apply करने के बाद कैंडिडेट को चाहिए कि वो registration slip, application form with unique registration ID और नंबर को डाउनलोड करना है और उसकी हार्ड कॉपी निकाल के रख लेनी है। और यहाँ पे आपको नोट मिल जाएगा while filling the online application, तो कैंडिडेट्स को जो है वो ध्यान रखना है कि वो जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यहाँ पे दे रहे हैं वो वैलिड होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि सारे जो भी कम्युनिकेशन है कंपनी से, जितने भी कम्युनिकेशन होंगे वो इसी के थ्रू होंगे। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है। एक दो बार आप जो भी डेटा आप एंटर कर रहे हो वो आपको चेक करके सही से डालना है। फिर बहुत सारी ऐसे होता है, बहुत सारी जगह ऐसा होता है कि फिर आपका वो चेंज नहीं होता है, अपडेट नहीं कर सकते हैं। ओके, तो ये था इस पूरी जॉब अपडेट के बारे में इस पूरे वीडियो में। आई होप कि आपको समझ में आया होगा और मैंने ट्राई की है कि आपको मैं सब समझा पाऊँ। तो अगर फिर भी आपको यहाँ पे कुछ क्वेरी होती हो तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो इंजीनियरिंग फील्ड से हैं, जिनका जो कास्ट है S C, S T, O B C है, तो उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। ओके, तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।